हृइ कि अacious के प barrelsडियारथ के हुँव हाज हम 7 कपिसा विश्यमिल ग्यान आधरित हड्याय धौनी के बिश्यमे मुएं आपको पढ़ाएंगे और धुनिके अंदर जो शब्द बेने पढ़ोगे आप तो जो शब्द आएंगे उन सब्सक्राइब कोई वस्तू कंपन करती है तो उस वस्तू में धवनी उत्पन होती है यह देखिए मैंने इस चमच को अहो इस पलेट के उपर ऐसा भाट किया तो यह कंपन अवाज उत्पन हो रही है जब कोई वस्तू कंपित होती है जब किसी वस्तू में कंपन उत्पन होता है तो उससे धवनी उत्पन होती है था धवनी कंपन द्वारा उत्पन होती है कोई वस्तू कंपित होती है कंपन करती है तो वस्तु धवनियत्पन करती है धवनी एक प्रकार की ओर्जा का है और धवनी वाला जो चैप्टर है उसके अंदर कौन-कौन शे शब्द जो आपको मुस्किल लगेंगे विशे में आपको बताएंगे अवगत रहेंगे जैसे आवर्ती आवर्ती क्या होती है देखिए जब कोई वस्तु कंपन करती है जब कोई वस्तु कंपन करती है तो यह तो दाएंबाएं कंपन करेगी अपनी माद स्तीती से दाएंबाएं कंपन करेगी या उपर नीचे कंपन करती है तो जब कोई वस्तु अपनी माद स्तीती से जहां पर वो वस्तु है उसमद इस्तीती से दाएं बाएं कंपन करे या उपर नीचे कंपन करे तो एक सेकिंड के अंदर जितनी बार वो कंपन करती है वह उसकी आवर्थी कहलाती है यह एक सेकिंड के अंदर कोई भी कंपित वस्तू कितनी बार कंपन करती है उन कम्पनों की संख्या जो है वो आवर्दी कहलाती है उसे आवर्दी हम कहते हैं उसको हम आवर्दी कहेंगे और आवर्दी का जो मावने की काई है वो हार्ज है हार्ज के दुबारा मावते हैं उसे आवर्दी को अब माली जे कोई कंपित वस्तू ये मादस्तीती है उसे इधर जा रही है इधर जा रही है फिर इधर आ रही है और इधर फिर जा रही है फिर अप वापीस आ रही है तो यहां गई फिर यहां गई फिर यहां आई पिस प्रकार से जो कंपित वस्तू है वो अपनी मादस्तीत से जो मैक्सिमम दूरी तै करती है अधिक से अधिक जो दूरी तै की माली इसने यह दूरी तै की वह उसका आयाम कहलाता है कंपित वस्तू के मद्य से अधिक्तम दूरी उसका आयाम कहलाता है वो उसका आयाम कहलाता है और जब कंपित वस्तू इधर कंपन किया फिर इधर आया इस समय को आवर्त काल कहते हैं यानि दोलन करती हुई वस्तू, कंपन करती हुई वस्तू जब अपना एक चक्र पूरा कर ले यहां से यहां गई, फिर यहां आई, फिर यहां गई तो यहां से यहां आई, फिर यहां आई, फिर यहां गई, यहां आई जितना समय उसने यूटिलाइज किया जितना समय उसने लिया वह उसका आवर्त काल कहलाता है तो इस प्रकार से आयाम के विशे में बताया हमने आयाम के विशे में बताया और आयाम के बाद में हमने आवर्त काल के विशे में बताया अब प्रबलता क्या होती है प्रबलता दवनी की उतेजना की जो दर है दवनी की उतेजना की धवनी कितनी तिक्षण है कितनी आवरती ज्यादा आवरती या कमावरती वाली धवनी है तो धवनी की उतेजना की दर को प्रबलता कैसे हैं धवनी की उतेजना की दर को प्रबलता कैसे हैं और जितने कमपन ज्यादा हों उतनी ही धवनी की प्रवलता अधिक होगी और जितनी धवनी की प्रवलता अधिक होगी तो धवनी की तिक्षणता भी उतनी ही अधिक होगी इस्तरी की जो धवनी है उसकी तिक्षणता अधिक होती है उसकी तुलना के अंदर से तो धवनी की उतेजना की दर को प्रवलता कहते हैं और आवर्ती जितनी ज़्यादा होगी प्रवलता उतनी अधिक होगी और जितनी प्रवलता अधिक होगी उसकी तिक्षनता भी उतनी ही अधिक होगी इस प्रकार से हम प्रवलता और तिक्षनता के बारे में भी हम बता सकते हैं अब एक है कि सोर क्या होता है जो धवनी हमें प्रिय लगती है जो धवनी की जो दर है उतेजनाई जो दर है वो काफी उंची हो और जो हमारे कानों को अच्छी नहीं लगे प्रिय लगे उस धवनी को हम सोर कहते हैं और जो धवनी हमें प्रिय लगती है उसको हम वाद्यंत्रो नहीं कोहार millor जो से एक दोंद न के विष्वू शोड़ी बात थी आपको हमने बताए अगर होती है क्या होती है आयाम क्या होता है प्रफ़लता क्या होती है तिक्षणता क्या होती है शोर क्या होता है इस प्रकार की बाते आपको बताई तो मुझे उमीद है कि ये जो छोटे-छोटी बाते थी दावनी से संबंदित छोटी-छोटी परिभाशा है थी वो उनके बारे में आपको पता चला होगा देने वाद